नमस्कार जनतंत्र टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ साहिल धूलिया बुलिटिन की शुरुवात करते हैं पंजाब के पूर्व सीम कैप्टन अमरिंदर सिंग ने प्रेस कॉंफरेंस की और इस दोरान बड़ा एलान कर दिया अमरिंदर सिंग ने कहा कि वो नई राजनितिक पार्टी का गठन करने जा रहा हैं जिसका नाम जल्द बताया जाएगा प्रेस कॉंफरेंस में अमरिंदर सिंग ने सबसे पहले अपने कारेकाल में हुए कामू की जानकारी दी अभी अम्रिंदर सिंग ने ये साफ नहीं किया है कि वो पंजाब चुनाव 2022 में बीजेपी या किसी और दल संग गडबंदन करेंगे या फिर नहीं इस दोरान अम्रिंदर सिंग ने नवजोट सिंग सिद्दू को भी गे रहा और बोला कि उनके समर्थकों को लोग धमका रहे हैं हम वहां ये चुनाव लड़ेंगे जहां से सिद्दू खड़े होंगे अम्रिंदर ने दावा किया कि सिद्दू के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद कॉंगरेस की लोग प्रियता 25 पीसिदी घटी है इसे के साथ पंजाब के पूर्व सीम कैप्टन अम्रिंदर सिंग ने प्रेस कॉंटरेंज में पास साल पुराना कॉंगरेस का घोशना पत् पूर्व सीम कैप्टन अम्रिंदर सिंग ने प्रेस कॉंटरेंज की जहां पर उन्होंने अपनी पार्टी का एलान तो कर दिया लेकिन साथी साथ उन्होंने अभी पार्टी का नाम नहीं बताया है उनका कहना है कि जल्द ही पार्टी के नाम की भी गोशना कर दी जाएगी प्रतिशत काम पूरा कर लिया गया था और कुछ ऐसे काम थे जो पूरे नहीं किये जा सकते थे कर दो सकते थे जार्ड़ी किते चाहें सड़कादी हो नियूं जाएर पैर्सों चाहें जो मुड़ी हो इंडस्टी मेरा टार्गेट सेट किता सी कि मैं एक लग करोड रुपए यह धी इंडस्टी यह ना चाहून है पंजाब देविच विक विक व्यक्ता आप अपा अग्रिक आप्रिया हों जेते हैं अप्राइब एकानुमी जेनरेट होई जेते हैं टैक्सेशन पूम्स टूदी एक्षेकर वगरा इसारीया चीजाहां तो नहां समंदत सी हां एक क harbor उन्याब है आ ये करोड़ करोड़ के एक बार्दा ज्चार्थी आ now when people talk whether it is all party or anybody they must be given the proper briefing I don't know what they were given whether they were given briefing or not but I have the figures here of from day one to day now they see here what was the one that was when they arrived or they were able to wear it to the top of the right arm and made a stand where it was a heroine and after that one later the water was down, it was coming up to the water जो अज पांट पांट निज गात्र निज एक विच्ट आजे लड़ाई होई सी उनिस अग्टर निज एक लड़ाई होई सी एच एच ज़ने ने शुरू की तर इस लिए दिन वाफेर एदा भी आप तो बेरी कर्फुल के करें तो अज एस ताम फॉर्बमन तो ओन आप जो नहीं कजार रचे रोग Hahn हम ऐसी वźज लंड़े को सी ज़नार ने मियोें और घुरू इच पांट विच फांट आज जो अज उसी पोलिट ये के सक्यूरिटी वास्ते कोई पॉलिटी नियुदी एक गुवर्मन ती अपनु मादब करनी चाहें दी है। जेडिविए। वेदर इस अकालीदाल और वेदर आम आदमी और वेदर इस मैसल्फ और वेदर समपड़ी एल्स, वेदर समपोर्ट गुवर्मन इस तो मैंटें पीस पहले, सिंध पंजाb. Now this is what I want to say to you. Now you want to know about, yes, I am, the question is, what is the name of the party? I can't tell you because I don't know it myself. Our lawyers, our lawyers are today working with the Election Commission and Jado Election Commission gives us the name, I put the symbol, I am to tell you what. But I can't give you a... तुनु परना कोई नाम दे दमा के पार्टी दा और कोई निकड़ा है कुछ हो रोतों that won't be right so let us wait for the election commission to decide but our lawyers are on the job and we will give you the symbol also we have made a request for symbol and we have made a request for names also and when that comes when you root from the sun वहीं Punjab के पूर्वसीम अमरिंदर सिंग नई पार्टी बनाने का एलान करते ही राज्य कॉंग्रस अद्याक्षिन अव्जोद सिंग सिद्धू के निशाने पर आ गए है सिद्धू ने अमरिंदर सिंग पर बेहत गंभीर आरोप लगाते हुए उन्हें बीजेपी का वफदार सिएम करार दिया है सिद्धू का कहना है कि अमरिंदर सिंग ने अपने आप को बचाने के लिए पंजाब को दाओ पर लगाया तो उन्होंने अमरिंदर सिंग पर आरोप लगाए अमरिंदर सिंग ने प्रेस कॉंफरेंस बुला कर नई पार्टी बनाने का एलान किया था सिद्धू ने इसी दौरान ट्वीट कर कहा कि हम कॉंग्रेस के 78 विधायक हैं और आप सोच भी नहीं सकते हैं कि हमें क्या हासिल हुआ है बीजेपी के वफदार सिएम कैप्टन अमरिंदर सिंग को एडी कंट्रोल करती थी तो नफजियुत सिंग सिद्धू ने कैप्टन अमरिंदर सिंग पर निशाना साधा है उन्होंने ट्वीट कर कहा कि वो भारतिय जन्ता पार्टी के वफदार सी-म रहे हैं साथी साथ अन्होंने ट्वीट कर लिखा कि कैप्टन अम्रिंदर सिंग जिसने अपनी चम्री बचाने के लिए पंजाब के हितों को बेच दिया वो आज नई तो दर मुक्यमंतरी मनोहरलाल ने एलनाबाद में आयुजित व्यापारी सम्मेलन में शिरकत की जहां इस दोरान सीम मनोहरलाल का लड़ा रिजॉट में दलित समाज ने स समारों को संबोधित करते हुए कहा कि एलनाबाद की नहरी पानी और सेम की दशको पुरानी समस्या का हमने हल किया है और अगर विदायक भी बीजिपी का होगा तो एलनाबाद के हर छोटे बड़े काम आसानी से होंगे तो एलनाबाद उपचुनाओ को लेकर सीम मनोहरलाल भी अलग अलग जगाहों का दौरा कर रहे हैं एलनाबाद के विकास के लिए काम करने की बात सीम मनोहरलाल खटर करते हुए नजर आए वियापारी सम्मेलन में वो पहुंचे थे जहां पर उन्होंने कहा कि एलनाबाद के विकास के लिए तमाम तरीके के काम यहां किये खाद को लेकर क्रिशी मंत्री जैप्रकाश दलाल ने प्रेस कांफरेंस की जैपी दलाल ने कहा कि हर्याना में डीएपी खाद की कोई कमी नहीं है और पिछले साल के मुकाबले जादा डीएपी खाद दी गई है इसी के साथ खाद की काला बाजारी को लेकर उन्होंने कहा कि इ जादाधा धान की खरीदारी की गई है कि ये पी खाद की कोई कमी नहीं है और ना ही कमी रहेगी तोटल जो खाद की इस प्रवी सीजन की आकड़ा है पिछले साल 2022 का अस्तिमेट अमारा जो है जूरिया की ग्यारा लाक मिट्रिक्टन की जरूरत होती है जिसमें से हमारा एक अक्तूबर को 1,36,683 मिट्रिक टन हमारे पास स्टोक था और 27 तारिक तक इस बहिने में 1,23,373 मिट्रिक टन आ चुका है दोनों मिला करके 2,60,56 मिट्रिक टन यूरिया कि वहीं कुरुक्षेत्र में डीएपी खाद के लिए किसानों में मारा मारी इस कदर है कि किसान सुभा सुभा पांच बजे लाइनों में लग जाते हैं लेकिन लाइनों में लग कर भी नतीजा कुछ नहीं निकल पा रहा है वहीं किसानों का कहना है कि इतनी जल्दी घर से आकर लाइनों में खड़े हो जाते हैं जबकि सहकारी समितियों के बाबू 9 या 10 बज़ाते हैं इतना ही नहीं किसानों को पूरा दिन हो जाता है लेकिन खाद नहीं मिलती। किसानों का ये भी कहना है कि समीती के लोग स्टॉक कम होने की वज़ा से खाद नहीं देने की बात करते हैं। तो लगातार देखने को मिल रहा है कि किसान D.A.P. खाद को लेकर काफी जादा परेशान है सुबह सुबह ही लाइनों में किसान लग जाते हैं और दिन भर लाइनों में खड़े रहने के बावजूद किसानों को खाद की सप्लाई यहां पर नहीं दी जा पा रही है जिसके चलते किसानों को खासा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है किसानों को कहना है कि बाबू और अधिकारी खुद 9 या 10 बज़े आते हैं और हम सुबह 5 बज़े से लाइनों में लगकर खाद का इंतजार करते हैं और पूरा दिन लाइनों में लगे रहने के बावजूद हमें खाद नहीं मिल पा रही है किसान परावोस्ट में सब तो बड़ी समस्या जो किसान साथिया नहीं आ रही है कि डी एपी दी कमी दी हर्याना पजाब यूपी दे अंदर किते वी कसानानू कनक दी आलू दी ते सरों दी बजाई करन दे लई सरों दी लई भी जन दे लई डी एपी नहीं मिल पा रही है सरकार लगातारे चूटे दावे कर रही है चूट बोल रही है कि साड़े को डी एपी सरपलस है जदों की जमीनी हकीकत वेखी जाए ता लगबग हर शहर हर कस्वेदे अंदर खरीद के इंदर आउते वड़ियां लाइना लगिया हूँ याने थाने आच पूलस थाने आच टोकन लाएके डी एपी बंडिया जा रहे है उदर करनाल में हर्याना प्रदेश में मनोहर सरकार के साथ साल पूरे हुने पर साथ उपलबदियों को जनता के सामने रखा जा रहा है कांग्रेस पार्टी के ओर से सरकार के साथ साल पूरे हुने पर करनाल लगू सची वाले के समक्ष विरोध प्रदर्शन किया गया और कॉंग्रेस नेताओं ने सरकार के साथ साल साथ उपलब्दियों पर जोरदार हमला करते हुए साथ सवाल पूछ डाले कॉंग्रेस पार्टी के जिला संयोजक तरलोचन सिंग ने बताया कि देश प्रदेश में महिंगाई, बेरुजगारी, गरीबी, किसानों की दुर्दशा और क्राइम की घटनाओं में बेता हाशा बड़ोत्री हुई है इन सभी मुद्दों पर सरकार जवाब दे सरकार केवल साथ सार पूरा होने पर जुम्ला बाजी करने में लगे हुई, जनता सब जानती है ये परदशन इसलिए कि किया जा रहा है, क्योंकि हर वर्ग, ये मोधी सरकार जो ब्रष्टा का चारी सरकार है, इससे सब ही दुखी है क्योंकि जो सरकार रोटी, कपड़ा, मकान और बिजली न दे सके, ऐसी सरकार का कोई भैदा नहीं, क्योंकि जितने मीचे करमचरी हैं, चे ग्रीव बर्द के हैं, उनको रोटी खाने की बहुत ही दिक्कत आ रही है, हर तरब तरही तरही आ हो रही है, लोग कमी आने के करन, क करुक शेत्र के शामाद में, सैक्रो की संख्या में, किसान इखटा हूऋकर बिजली विभात कारयाले पहुँचे, और वहाँ पर उन्होंने बिजली विभात का गहरा ओ किया, किसानु का क्योंकि ये कि जो ट्रांसफार्मर खराब हो जाते हैं उनको विभाग की तरफ से बदलने में देरी की जाती है जबकि विभाग के अनुसार 48 घंटों में ट्रांसफार्मर बदलना पड़ता है इसी के विरोध में सैकडों की संख्या में किसानों ने एकटा होकर माफ कीज़ेगा इखटा होकर शाहबाद बिजली कार्याले का घेराओ किया साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि बिजली विभाग के करमचारी रात के समय बिजली चोरी को लेकर गाउं में घरों में चापे मारते हैं जिससे लोगों को काफी परिशानिया होती है बिना बताए किसी भी घर में घुश जाते हैं तो इससे ग्रामीनों ने एतराज चताते हुए घेराओ किया ग्रामीनों ने कहा कि घर में बहु बेटियां होती हैं उस समय अचानक से घर में घुश जाना शोबा नहीं देता। हम एक्सेंज को चोटे ट्रासफर्मर नहीं मिल रहे हैं और जिस्को लेकर आज की काल की ती एक्सियन दफ्तर की घराओं की और अभी एक्सेंज साब बीच में हैं उन्हें कहा कि यदि आप छोटे ना हुए तो अम उनको बढ़े पुलबद पुलबद वहीं इंदरी में पावर हाउस प्रांगन में ओल हरियाना पावर कॉर्पोरेशन संबन्दित सर्व करमचारी संग हरियाना की स्टेट कमिटी के आवाहन पर विरोध गेट मिटिंग का आयूजन किया गया जिसमें काफी संख्या में करमचारियों ने भाग लिया इस गेट कीत सिंग और SKS ब्लॉक और यूनिट वन प्रधान नरेश महिला ब्लॉक कैशियर कैलाश मौजूद रहे जानकारी देते हुए SKS ब्लॉक के SKS यूनिट वन प्रधान नरेश महिला ने बताया कि बिजली विभाग के करमचारियों के ओर से अपनी मांगों और समस्तियाओं क को निगम की ड्यूटी करने में परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है उन्होंने बताया कि इसके अतरिक्त करमचारियों की विभाग्य समस्तियाओं का समय पर समधान ना होने के कारण नुक्सान जहिलना पड़ रहा है कर्मचारीयों को पक्क है पेंडिंग पड़ी है कारण के इसको के करमचारियों की उनके लाब देने की जो माले पंजाब के समानुएतन करमचार कि बहुत समस्क्राइब कल रावड है अपनी मांगे रखते हुए उजगे घ्यापन सवपा है जिसमें मेन इनकी जो मांग है वो तो जारे किस बिजलिवी को वापस लेने की है प्रैवटेजेशन खटम करने की है और कच्छे मचाइयों को ज्यादा से ज्यादा पक्चे मचारियों की तरह सुविजायी परदागर करने की है और इसके अलाव भी उधी समझ्द Bloody समय है कि इसे मैं अपने उच्छिगारियों को दातिक निदेमर के इसे की जो वहीं कुरुक्षेत्र में जहराम विद्या पीट में तीन दिवसी एराष्टी स्तरिय वैदिक सम्मेलन का समापन हुआ जहां इसकारिक्रम में ब्रह्म स्वरू ब्रह्मचारी ने कहा कि अब संस्कृत के वेद पाटों का वैदिक ज्यान देश भर के कोने कोने में कुरुक्षेत्र से गुंजेगा कि बिल्कुल गौर तलब है कि जैराम आश्रम में देश भ बोला जाएगा और यह विश्विद्याले बन कर भी जल्द तैयार होगा है कि अब पीट और संस्कृत सांधिपनी विश्विद्य लवुजयन के तत्वधान में अच्छी चबिस ताइस तीन दिन पूरे हिंदुस्तान के वेदों के विद्वान पंडित यहां विख्यत्र बेद पार्ट ऐसे करते हैं जैसे बहुत यग यह वेदों का यह हो रहा हो और पूरा वाइप्रेशन पूरे खुरुक्षेत्र में गुज रहा था खुरुक्षेत्र में इसका है उजयन हुआ और मारशी संदप्पिनी जो योग संसान है उजयन में कि उनके साथ सन्युक्त तत्वधान में जैराम विध्यापीच कुषेत्र ने इसका योगन किया मैं समझता हूं कि कुरे कुषेत्र गले बहुत ही गौरव की बात है कि पिछले तीन दिवस यहां पर वेद बाठों का वेद स्वरों का वेद मंत्रों का जो घोश हमने यहां और देखा यह अपने हाँ में बहुत अब्वत हमोती थी महीं कुरुक्षेत्र में कोरोना के बाद अब डेंगू अपना कहर बरपा रहा है जिसको लेकर जिला मरेरिया अधिकारी डॉक्टर सुरेश सहोता मानते हैं कि कुरुक्षेत्र जिले में अब तक डेंगू के 101 केसिस मिले हैं पांसो बयानबे सेंपल लिए गए हैं जबकि 4686 जगा लार्वा मिला था जिन में से अधिकांश को नश्ट कर दिया गया एक हजार 973 लोगों को लापरवाई बरतने के चलते नोटिस भी दिये गए तो उन्होंने कहा कि विवाग हाई अलट पर है लोगों को सला देते हुए उन्होंने पूरी बाजू के कबड़े पहनने और घर के अंदर और आसपास पानी घट्टा न होने की अपील किये है हुए अब बढ़ोता है यह अलग हम अप 20 तारिक बढ़ेगी किसी कैसी पूरे घरना में बढ़ रहा है ईवन इंडिया मी बढ़ रहा हैं बट हम लोग हाई लर्ड पे हैं और अपने जट्री में हमारे स्वास्त करने हैं सारे टीमें घटित कर रखिया है और मौके में जा क वही करनाल में एक ही परिवार के दोस्तादस्यों के हत्या करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफ़तार कर लिया है आरोपी वारदात के बाद पुलिस से बचने के लिए गुरुग्राम मुंबाई गोरकपुर और नेपाल के किराय के मकान में रह रहा था और अब विदेश भागने की फिराक में था वही मिली सूचना के आधार पर CIE की टीम ने आरोपी को कुरुक्षेत्र बसड़े से गिरफ़तार कर लिया है आपको बता दे कि जब पुलिस ने आरोपी से पूस्ताच की तो उसने बताया कि आपसे रंजिश की वज़ा से हत्याओं को अंजाब दिया करता था तो फिलाल इस बुलिटिन में मेरे साथ इतना ही आप बने रहे हैं और देखते रहे हैं जनता अध्रिटी सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एंड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट डाउनलोड कीचे जवनातंत्र टीवी आप को जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और अप स्टोर पर अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें